हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम class-12 biology एनसीईआरटी में चैप्टर फोर देखेंगे। तो चैप्टर फोर में देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो आज का हमारा टॉपिक है वो क्या है दोस्तों, कृत्रिम गर्भाधान। क्या दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कृत्रिम गर्भाधान। तो देखिए दोस्तों, कृत्रिम गर्भाधान क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, नर से कृत्रिम यंत्रों द्वारा, क्या कहा दोस्तों हमसे, दोस्तों हमने कि नर से क्या होता है, कृत्रिम यंत्रों द्वारा वीर्य एकत्रित करते हैं और उसको क्या करते हैं, स्वच्छता पूर्वक उसे मादा की जननेंद्रिय में क्या करते हैं हम, सही जगह पर और उचित समय पर क्या कर देते हैं, प्रविष्ट करा देते हैं। क्या कहा दोस्तों हमने कि नर से कृत्रिम यंत्रों की सहायता से क्या करते हैं, वीर्य को एकत्रित कर लेते हैं बाहर और उसको स्वच्छता पूर्वक क्या करते हैं, मादा की जननेंद्रिय में क्या करते हैं या मादा की जननांग में क्या करते हैं, उसको सही जगह पर क्या करते हैं, उचित समय में प्रविष्ट करा देते हैं। और यही क्रिया क्या कहलाती है दोस्तों, कृत्रिम गर्भाधान कहलाती है। अर्थात दोस्तों इस विधि में क्या होता है कि नर और मादा का समागम या मिलना आवश्यक नहीं होता। देखिए इसमें किसी प्रकार का मेल और फीमेल का संयुग्मन नहीं होता है, अर्थात मेल और फीमेल आपस में नहीं मिलते हैं। इनमें क्या होता है, कृत्रिम रूप से हम क्या करते हैं, वीर्य को एकत्रित कर लेते हैं मानव के और उसको क्या करते हैं, स्वच्छता पूर्वक मादा की जननेंद्रियों में क्या करते हैं, सही जगह पर उनके उचित समय पर प्रविष्ट करा देते हैं। और यह क्रिया क्या कहलाती है दोस्तों, कृत्रिम गर्भाधान कहलाती है। और इस विधि में किसी भी प्रकार का नर एवं मादा का समागम नहीं होता है या आवश्यक नहीं होता है। चलिए दोस्तों अब हम कृत्रिम गर्भाधान के कुछ महत्व देखते हैं या इम्पोर्टेंट देखते हैं। तो चलिए दोस्तों इसके कुछ इम्पोर्टेंस या महत्व हैं। देखिए जो पहला महत्व है दोस्तों तो क्या है, इसके द्वारा उत्तम नस्ल के चयनित नर से एकत्रित वीर्य से एक ही समय में कई मादाओं को गर्भित करके आसान असली नस्ल की पीढ़ी तैयार की जाती है। देखिए इसमें क्या होता है दोस्तों कि एक ही समय पर हम क्या करते हैं कि जो उत्तम नस्ल के चयनित नर होते हैं उनमें क्या करते हैं, उनके वीर्य को हम एकत्रित कर लेते हैं और उसके वीर्य को क्या करते हैं, कई सारी मादाओं के, मादाओं में क्या करते हैं दोस्तों, एक ही साथ हम उसको गर्भित कर देते हैं और एक ही साथ गर्भित करके असली इस प्रकार से असली नस्ल की पीढ़ी हम तैयार कर सकते हैं एक ही साथ। अब देखिए दोस्तों इसका जो दूसरा महत्व है वो क्या है, कृत्रिम गर्भाधान में लैंगिक बीमारियों का खतरा नहीं रहता है। देखिए दोस्तों कृत्रिम गर्भाधान में किसी भी प्रकार की लैंगिक बीमारियों के होने का खतरा नहीं रहता है। तो इस प्रकार से दोस्तों यह क्वेश्चन पेपर में दो या तीन नंबर के क्वेश्चन में डेफिनेट पूछा जाता है हर बार, तो इसको आप अच्छे से तैयार कीजिए। चलिए दोस्तों जो हमारा आज का दूसरा क्वेश्चन है, देखिए स्टूडेंट पेपर की दृष्टि से ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए दोस्तों हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है वो क्या है, Amniocentesis क्या होती है तथा हम इसके लाभदायक व हानिकारक पक्ष देखेंगे। तो देखिए दोस्तों Amniocentesis क्या होती है, तो बेसिकली दोस्तों जो Amniocentesis होती है वह भ्रूण परीक्षण की एक तकनीक होती है। क्या कहा दोस्तों हमने कि भ्रूण परीक्षण की एक क्या होती है, तकनीक होती है, जिसमें हम क्या करते हैं दोस्तों, सर्जिकल सुई के द्वारा क्या करते हैं, मादा के गर्भाशय से या मादा की यूट्र, यूट्रस से क्या करते हैं हम, एमनियोटिक द्रव्य या एमनियोटिक लिक्विड जो होता है उसको हम क्या करते हैं, शरीर से बाहर निकालते हैं। क्या कहा दोस्तों हमने, यह तो भ्रूण, भ्रूण परीक्षण की एक तकनीक होती है। इसमें क्या करते हैं दोस्तों, सर्जिकल सुई के माध्यम से मादा के गर्भाशय या यूट्रस से एमनियोटिक द्रव्य को क्या करते हैं, हम शरीर से बाहर निकालते हैं और एमनियोटिक द्रव्य में उपस्थित भ्रूणी कोशिका का संवर्धन किया जाता है। और उस एमनियोटिक द्रव्य में क्या होता है, जो एमनियोटिक द्रव्य में उपस्थित भ्रूणी कोशिका होती है उनका हम क्या करते हैं, संवर्धन करते हैं। और इसका गुणसूत्री परीक्षण करके हम क्या पता लगाते हैं कि मानव की निम्न विकृतियों का पता लगा सकते हैं। क्या कहा दोस्तों हमने, ये Amniocentesis क्या होती है, बेसिकली भ्रूण परीक्षण की एक तकनीक होती है। इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले सर्जिकल सुई के द्वारा क्या करते हैं दोस्तों, मादा के गर्भाशय या यूट्रस से क्या करते हैं, एमनियोटिक द्रव्य को शरीर से बाहर निकालते हैं और उस एमनियोटिक द्रव्य में उपस्थित भ्रूणी कोशिका का क्या करते हैं, संवर्धन करते हैं, जिससे हमको क्या होता है, गुणसूत्री परीक्षण करके हम मानव के, मानव की निम्न विकृतियों का या बीमारियों का क्या कर सकते हैं, पता लगाया जा, लगाया जा सकता है। चलिए दोस्तों, अब हम Amniocentesis के कुछ लाभदायक पक्ष देखेंगे या इसके इंपॉर्टेंस देखेंगे कुछ। तो देखिए दोस्तों, Amniocentesis के कुछ लाभदायक पक्ष यहाँ पर हैं। तो देखिए जो पहला है दोस्तों हमारा, वो क्या है, गुणसूत्रीय असामान्यता। तो देखिए दोस्तों क्या होता है, Amniocentesis के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, गुणसूत्रीय असामान्यता का पता लगा सकते हैं। देखिए गुणसूत्रीय असामान्यता में जैसे डाउन सिंड्रोम हो गया एवं एडवर्ड सिंड्रोम, तो इन प्रकार के सिंड्रोम को हम आप पहले से ही क्या कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं और इसका उपचार हो सकता है। अब देखिए दोस्तों, जो दूसरा हमारा लाभदायक पक्ष है वो क्या है, उपापचयी अनियमितताएं। देखिए दोस्तों, जो भी उपापचयी अनियमितताएं हैं, जैसे क्रिटेनिज्म हो गया, एल्केप्टो, एल्केप्टोन्यूरिया हो गया, तो इनका क्या कर सकते हैं हम, पता लगा सकते हैं किसके माध्यम से, Amniocentesis विधि के माध्यम से। इसके बाद देखिए जो तीसरा हमारा इंपॉर्टेंस है या लाभदायक पक्ष है इसमें, वो क्या है, भ्रूण का लिंग। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है, देखिए दोस्तों भ्रूण के परीक्षण में इसका उपयोग किया जाता है, जिससे क्या करते हैं हम, भ्रूण की लैंगिक विकृतियों को ठीक किया जा सकता है। अर्थात पहले भ्रूण के अंदर जो भी क्या दोस्तों अलैंगिक लैंगिक असामान्यताएं हैं, लैंगिक विकृतियां हैं या लैंगिक बीमारियां हैं, उनको हम क्या कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं और उसको ठीक किया जा सकता है। दोस्तों अब मानव समाज पर इसके कुछ कुप्रभाव देखते हैं, अर्थात कुछ हानि देखते हैं। तो देखिए दोस्तों मानव समाज पर इसका क्या कुप्रभाव है। देखिए क्या है दोस्तों, आजकल इस विधि का उपयोग लिंग परीक्षण के लिए किया जा रहा है और लिंग परीक्षण के माध्यम से क्या हो रहा है दोस्तों, जो मादा भ्रूण है उसकी क्या की जा रही है, दिन प्रतिदिन क्या की जा रही है, हत्या की जा रही है, जिसके कारण दोस्तों समाज में दिन प्रतिदिन महिलाओं की संख्या क्या हो रही है, घटती जा रही है। अब देखिए दोस्तों इसमें क्या है कि आजकल जो मानव क्या कर रहा है, इस विधि के द्वारा क्या लिंग परीक्षण किया जा रहा है और लिंग परीक्षण के द्वारा क्या किया जा रहा है, मादा भ्रूण की हत्या की जा रही है, जिस कारण से क्या हो रहा है, समाज में दिन प्रतिदिन महिलाओं की संख्या घटती जा रही है। मादा भ्रूण की हत्या आज एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। क्या कहा दोस्तों हमने कि आजकल जो मादा भ्रूण की हत्या हो रही है ये क्या है, आजकल की बहुत बड़ी समस्या बन गई है और अगर इसे नहीं रोका गया तो एक समय ऐसा आएगा जब समाज में स्त्रियों की संख्या पुरुषों की तुलना में काफ़ी कम हो जाएगी। क्या कहा दोस्तों हमने कि ये जो मानव समाज पर कुप्रभाव है, क्या होता है दोस्तों, तो Amniocentesis विधि के माध्यम से क्या होता है, आजकल इसका प्रयोग करके लिंग परीक्षण करके क्या करते हैं दोस्तों कि मादा भ्रूण की हत्या की जा रही है लगातार, जिससे क्या हो रहा है, दिन पर दिन, दिन प्रतिदिन महिलाओं की संख्या में कमी आ रही है। और यदि इसको नहीं रोका गया तो क्या होगा, एक दिन ऐसा आएगा जब महिलाओं की संख्या पुरुषों की तुलना में बहुत कम हो जाएगी, जिसके कारण समाज में सामाजिक संतुलन क्या हो जाएगा, बिगड़ जाएगा और कई प्रकार की सामाजिक समस्याएं भी उत्पन्न हो जाएगी। और क्या कहा दोस्तों हमने कि इससे कई प्रकार की सामाजिक समस्याएं जैसे बहुपति प्रथा, देखिए दोस्तों ऐसी समस्याएं क्या हो जाएगी, उत्पन्न हो जाएगी। तो दोस्तों ये तो थे मानव समाज पर इसके क्या कुप्रभाव या हानि थे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। दोस्तों आप इस वीडियो को अच्छे से तैयार कीजिए, क्योंकि Amniocentesis क्या है तथा इसके महत्व जो है पेपर में हमेशा पूछे जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो यदि आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट करें, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।